India में सुपरमार्केट का बिजनेस काफ़ी तेजी से बढ़ता जा रहा है। स्पेशली अगर हम देखें कि कोविड के फर्स्ट वेव के बाद India में जो किराने की दुकानें थी वो पूरी तरीके से अब सुपरमार्केट्स में चेंज होती जा रही हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं सुपरमार्केट्स के बारे में कि ये बिजनेस का फ्यूचर क्या है और किस तरीके से आप भी अपना सुपरमार्केट चेन बना सकते हैं। इसके लिए जो हमें सबसे सही पार्टनर लगे वो थे Sevenheven, जिन्होंने अभी तक 101 से ज्यादा पूरे India में अपने सुपरमार्केट के चेन्स खोल दिए हैं। तो आज हमारे साथ हैं Jay Rathore जी, जिनके साथ हम बात करेंगे और समझेंगे कि सुपरमार्केट्स के बिजनेस में क्या फ्यूचर है और आप इस मार्केट में कैसे एंटर कर सकते हैं।
हेलो सर, बहुत बहुत थैंक यू, आपने मौका दिया खुद को रिप्रेजेंट करने का।
नमस्कार सर, नमस्कार। हाँ जी, एक्चुअली काफ़ी टाइम से आपका फ्रेंचाइजी India में बढ़ती जा रही है, तो हम देख रहे थे कि हमें काफ़ी क्वेश्चन आ रहे थे कि सुपरमार्केट के बिजनेस के बारे में बताओ, तो हमें लगा कि आप बहुत कम टाइम में आप 100 से ज़्यादा फ्रेंचाइजी India में खोल चुके हो, तो आपसे समझना ज़्यादा बेटर होगा।
जी।
तो क्या सुपरमार्केट का इस समय क्या India में चल रहा है प्रेजेंस?
आ, अगर अभी करंट की बात करें तो सुपरमार्केट क्या है, आप लोगों को ही पता है नेसेसिटी है, है ना।
हम्म।
अब लोग अवेयर हो रहे हैं सुपरमार्केट का, लेकिन ये जो मार्केट थी बहुत टाइम बाद आने वाली थी, लेकिन अभी क्या हुआ, अचानक से कोविड स्टार्ट हुआ।
हम्म। हम्म।
जब कोविड स्टार्ट हुआ तो लोगों ने थोड़ा हाइजीन पे ध्यान देना शुरू किया, है ना। तब लोगों को समझ में आया कि अगर लाला की दुकान से आप सामान लेते हैं, क्या गारंटी है कि वो जो सामान आप ले रहे हो वो सामान ठीक है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
ब्रांड के नाम तो छोड़ दो, ब्रांड के नाम से भी सर बहुत ऐसे प्रोडक्ट जो विदाउट ब्रांडिंग के नाम पे लोकल प्रोडक्ट भी लोग देते हैं, है ना। तो फिर लोगों ने जब इस चीज़ को समझा और हमने भी उस बीच में जब अपना सुपरमार्केट का काम स्टार्ट किया तो हमने देखा कि लोग जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि लोगों को एक ही जगह पे सारा सामान नहीं मिल पा रहा, है ना।
हम्म।
जैसे मान लीजिए कि अगर आपको कोई सामान चाहिए तो आप ले सपोज मान लो कि आपको बर्गर घर पे बना के खाने का मन है, आपको बाहर नहीं खाना है, जो कोविड में लोगों ने किया, तो आप एक दुकान से जाएंगे जहां आप बन खरीदेंगे, एक दुकान पे जाएंगे आप जहां पे आपको जो आलू की टिक्की या फिर जो भी आप लेते हैं वो आप लेंगे, है ना।
हम्म। हम्म।
ऐसे आपको चार पांच दुकानों पे विजिट करना पड़ेगा सिर्फ एक बर्गर को घर पे ऑर्गेनाइज करके बनाने के लिए, अगर आप हेल्दी खाना चाहते हैं, है ना। वैसे बर्गर हेल्दी नहीं होता <laughs> लेकिन घर वाला ज़्यादा हेल्दी होता है बाहर के अकॉर्डिंग, ठीक है।
<laughs> सही बात है।
तो आप बर्गर जब, अब क्या है कि कस्टमर ने रियलाइज़ किया कि काश ऐसी दुकान होती जिसके अंदर अगर उसको मान लो कि बर्गर खाने का मन है तो वो एक ही जगह पे जाता और उसको सारा सामान उसको एक ही जगह पे मिल जाता, है ना। ये मैंने एक एग्जांपल दिया है आपको कि सुपरमार्केट का कंसेप्ट क्या है कि आपको एक ही छत के नीचे सारे ब्रांड, सारी वैरायटी और विद डिस्काउंट आपको मिल जाता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
पहले लोगों को लगता था कि इन जगहों पे क्या है कि बहुत महंगा होगा, ज़्यादातर गांव एरिया में।
हम्म। हाँ, पहले India में यही सोचती कि सुपरमार्केट है तो बहुत महंगा होगा, लोग एंटर ही नहीं करते थे।
हाँ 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 एक्चुअल में, क्योंकि लगता था एसी के नीचे सामान देना, इतना सारा स्टाफ, है ना, तो लोगों को लगता था कि अगर मैं जाऊंगा तो मेरे को सामान, महंगा सामान बेचा जाएगा, है ना।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन ये कंसेप्ट अब चेंज हो चुका है सर। अब ऐसी मेंटालिटी गांव देहात के लोग अभी ज़्यादा सुपरमार्केट प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि उनको जो चीज़ें, जैसे कि मैं अगर बात करूँ टॉप्स का, आप टॉप जैसे आप मोमोज की चटनी होती है ना, तो उसको सेजवान चटनी कहते हैं, सेजवान चटनी।
हम्म। हम्म। शेजवान चटनी।
आप जैसे कि आप दिल्ली साइड में हो तो आपको ईजिली अवेलेबल है, लेकिन ये कोई किराने वाला रखेगा नहीं गांव, जो हमारे two tier three tier city है, तो वहाँ पे क्या है कस्टमर को आज की डेट में इस तरह के लोग हर जगह पे, आ India का जो आप देखोगे कि अब जो अच्छी फैमिली के लोग हैं उनकी जो संख्या है वो बढ़ी है है ना, लोग मॉडर्नाइज हो रहे हैं, है ना।
हाँ। नहीं। हम्म। हम्म।
तो आप सुपरमार्केट को लोग ढूंढते हैं कि इस तरीके के कोई कंसेप्ट उनके जगह पे आए, और लोग ट्रैवल भी करते हैं सर, दो दो तीन तीन चार चार किलोमीटर ट्रैवल करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि मेरा जो टाइम यहाँ जाएगा ट्रैवलिंग का, हाँ परेशान होने से वो बढ़िया है, मुझे एक जगह पे एसी के अंदर सारा सामान मेरे को अवेलेबल हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ, तो एक एक दुकान में जा जा के देखने से बढ़िया एक ही जगह जाओ ले लो तो। हाँ।
और उसके लिए कंपनी क्या करती है, जैसे आप जा रहे हो तो आपने ट्रैवल किया तो आप ऑब्वियस सी बात है बाय कार बाय बाइक आप जाओगे तो ट्रैवल एक्सपेंसेस है आपके, है ना।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए कंपनी क्या करती है, वो डिस्काउंट्स आपको ऑफर करती है, जिससे आप अट्रैक्ट होते हो।
हम्म हम्म। हम्म।
आप मंथली आपने पूरी शॉपिंग करी तो उसके ऊपर आपको डिस्काउंट मिल गया, तो यहाँ पर गिव एंड टेक है।
हम्म। हम्म हम्म।
<laughs>
एक किराने वाले से क्या डिफरेंस है सुपरमार्केट में? जो हमारे यहाँ गल्ले वाला जो दुकान चलता था ना पूरे India में, उससे और सुपरमार्केट में क्या अंतर होता है?
हम्म, हम्म, हम्म। आ, सर देखिए, अगर बेसिकली सुपरमार्केट और गल्ले वाले से बात करें तो इसमें सर एक मेजर डिफरेंस ये है कि जो गल्ले वाला होता था वो आपको वो सामान पुश करता था जिसमें उसको फ़ायदा ज़्यादा है, जिसमें उसको मार्जिन है।
हम्म।
जैसे मान लीजिए मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ, मैगी पे मार्जिन कम होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बिकती है, मैगी नाम से बिकती है, और यिप्पी नूडल उसके अकॉर्डिंग थोड़ा कम बिकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर उसको यिप्पी पे मार्जिन ज़्यादा है तो वो आपको यिप्पी पुश कर देगा, अगर मैगी नहीं है, है ना।
हम्म हम्म।
लेकिन जैसे आप किसी कंपनी के लॉयल कस्टमर, जैसे आपको मैगी ही खाना है तो आप क्या करेंगे,
हम्म। हाँ।
तो आप तो आपको मन मारना पड़ेगा, है ना।
हम्म हम्म।
तो ये एक गल्ले का नुकसान था जो मतलब लोग अनऑथराइज ब्रांड को ज़्यादा पुश करने लगे थे, अनहाइजीन चीज़ें ज़्यादा बेचने लगे थे।
हम्म। हम्म।
तो इन सब चीज़ों पर रोक टोक, क्योंकि सुपरमार्केट एक ऑर्गेनाइज सेक्टर है, आपको प्रॉपर सर्टिफिकेशन वगैरह गवर्नमेंट के थ्रू सारी चीज़ें करानी पड़ती हैं।
हम्म। हम्म।
आप किसी ब्रांड का प्रोडक्ट बेच रहे हैं, है ना, तो उससे आपको, जैसे आप अगर एच या पी एन जी किसी भी कंपनी का प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो इसमें ऑथेंटिकेशन रहती है कि उसी कंपनी का प्रोडक्ट है।
हम्म। हम्म। तो आने वाले टाइम में क्या फ्यूचर दिखता है कि India में सुपर मार्केट्स ज़्यादा बढ़ेंगे या ऐसी नॉर्मल जो छोटी छोटी किराने की दुकान होती हैं वो ज़्यादा रहेंगी?
सर इसको ना मैं आपको एक <laughs> आपसे ही क्वेश्चन करता हूँ, मैं एक एग्जांपल के साथ, ठीक है।
Let's suppose हम 2025 देख रहे हैं अगर, तो उस समय क्या क्या रहेगा सर?
मैं ना सर ये चीज़ ना आपको एक एग्जांपल के साथ, आपकी शादी हो गई है?
नहीं।
नहीं हुई है, चलिए मान लीजिए आपकी फ्यूचर में शादी होगी, ठीक है, शादी हो गई।
हम्म।
आप देखो एक फैमिली में क्या आप अपनी फैमिली को टाइम कब कब दे पाएंगे?
सर कम ही दे पाते हैं। हाँ।
हाँ, जब आप टाइम चाहेंगे कि जो मेरा टाइम है उसको मैं यूटिलाइज भी कर लूँ और साथ ही साथ अपनी फैमिली के साथ भी वो टाइम स्पेंड कर लूँ।
हाँ। हाँ हाँ।
आज के डेट में सर कंसेप्ट चेंज हो गया है।
हाँ।
जैसे कि आपकी मान ले सपोज आपकी शादी हुई या किसी की भी मान लीजिए कि शादी हुई है, तो अब उसको क्या है कि अब उसको सामान लेना है, तो ग्रोसरी का क्या है ना, अब ऐसा है कि वो अपनी वाइफ के साथ जाएंगे और साम-, हाँ मंथली का शॉपिंग, तो वो किसी किराने वाले पे नहीं जाएंगे, वो किसी एक ऐसी जगह पे जाना पसंद करेंगे जहाँ पे उनको एक तो सारा सामान मिल जाए और थोड़ा क्वालिटी टाइम वो लोग फैमिली टाइम वो स्पेंड कर सके।
हम्म। हम्म। मंथ का एक ही बार में लेके आ जाएंगे। हम्म हम्म। हम्म।
तो आजकल ये कल्चर बहुत बढ़ रहा है क्योंकि यूथ सर आजकल सब मॉडर्नाइज है, तो ये कल्चर थोड़ा बढ़ रहा है India के अंदर।
हम्म। हम्म हम्म।
और सर आप 25 की बात कर रहे हो, मुझे ऐसा लगता है 23 और 24 में अधिकतर किराने वाले या तो वो खुद को मॉडर्नाइज कर लेंगे सुपरमार्केट के अंदर, या फिर इस तरह के कंसेप्ट जो नहीं कर पाएगा सर।
हम्म हम्म
देखो दुनिया का रूल है, अगर जो अपने आप को डेवलप करता है वही आगे बढ़ता है, जो डेवलप नहीं कर पाता एक ना एक टाइम उसका अंत हो जाता है।
हम्म। हमने तो बहुत case studies पे इस पे बात भी किया है, जो कि अपने मार्केट के साथ से अपने आप को रीइन्वेंट नहीं किया वो तो बाहर चला जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि आप लोगों ने जब Sevenheven शुरू किया था तो उसके पहले आप लोगों ने क्या मतलब एग्जैक्टली सोचा, क्यों इस मार्केट में एंटर किए थे?
एक्चुअली जब कोविड के टाइम पे हम लोगों ने स्टार्ट किया तो हमारे जो मैनेजमेंट का विज़न ये था कि हमें लोगों को एम्पावर करना है। जैसे कि कोविड में आपने क्या देखा, अचानक से कई लोगों की जॉब चली गई, है ना, जो अच्छी जॉब करते हैं उनकी जॉब चली गई, कई बिजनेसेस बंद हो गए, है ना, मतलब कई लॉस हुए।
हम्म हम्म हम्म
और कोविड ने लोगों को सिखाया कि कभी भी एक इनकम पे लाइबल नहीं रहना है, है ना।
हम्म
उस टाइम पे हम लोगों का जो हमारा मैनेजमेंट था उन्होंने डिसाइडेड किया कि हमें India के एज मच एज पीपल्स को इंडिपेंडेंट करना है, है ना।
हम्म हम्म
अगर मान के चलो हमारा विज़न ये है कि 10 साल के अंदर अगर हमने 2-3 हज़ार लोगों को भी मिनिमम अगर हमने इंडिपेंडेंट कर दिया तो हमने अपना टारगेट अचीव कर लिया।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि आपको ही पता सर, इन ये ग्रोसरी का काम क्या है ना कि अगर आपको नहीं भी कुछ, कौन करता था सर ग्रोसरी, जिसको कुछ नहीं आता था वो क्या करता था, सामान खरीदा थोड़ा सा, घर पे लगाया, बेचना चालू, यही करता था ना।
हाँ। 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 हाँ।
अब क्या ये ऑर्गेनाइज्ड है, कंप्यूटराइज है, सारे डिस्काउंट्स आपको पता है, है ना, मॉडर्न सब चीज़ें अब आपका ऑटोमेटिक हो गया, चलाना स्टोर मैनेजर को है, है ना।
हम्म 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 हम्म
अब एक इन्वेस्टमेंट आप करते हैं तो एक तो रिस्क फ्री है, आपको रिस्क ज़्यादा नहीं लेना कि हाँ चलेगा नहीं चलेगा, सर लोगों को रिक्वायरमेंट है।
हम्म हम्म रिस्क फ्री कैसे है?
रिस्क फ्री सर ये ऐसे है कि जैसे आपने मान के चलो कि आप 10 लाख रुपए आप इस बिजनेस में इन्वेस्ट करते हो, एक छोटा सा आप Startup करते हो, लाइक लेट्स सपोज, तो इसमें क्या है ना, आपने जो सामान खरीदा है, है ना, वो कस्टमर आपके पास आपके नियर बाई है, आपको मार्केटिंग कॉस्ट नहीं देनी है।
हम्म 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 हाँ।
ये मैं बात करूँ अगर आप खुद से स्टार्ट करते हैं, खुद से करते हैं तो भी, खुद से अगर आप सुपरमार्केट करते हैं तो भी, तो आपने क्या किया, एक सेटअप किया, <clears throat> सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज की और इसका कस्टमर आपको नियर बाई ही मिल गया।
हम्म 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 हाँ।
आप भी खाते हैं सर राशन, मैं भी खाता हूँ, है ना।
हम्म
तो आप बताइए अगर आपके पास में किराने की दुकान हो और थोड़ी 10 कदम दूर पे एक सुपरमार्केट हो तो आप कहाँ जाना प्रेफर करेंगे?
हम्म हम्म मैं तो सुपरमार्केट ही प्रीफर करता हूँ।
तो सर वही, क्योंकि देखो लोग अपनी प्रेफरेंसेस देखते हैं आज की डेट।
हम्म
बाकी सुपरमार्केट वाले कई जो खुद का चला रहे हैं वो भी होम डिलीवरी वगैरह दे रहे हैं, सर्विसेज वो लोग भी ऐड कर रहे हैं।
हम्म हम्म
बड़े बड़े जाइंट हैं स्विगी और ये आपका बिग बास्केट, इनको कई जगहों पे प्रॉब्लम आ रही है।
हम्म
क्यों आ रही है? क्योंकि जो वहाँ के लोकल जो शॉप ओनर्स हैं उन्होंने अपनी पकड़ बनाई हुई है।
हाँ। तो बेसिकली आप Sevenheven के थ्रू मान लीजिए एक नॉर्मल किराने वाला है तो उसको आप किस तरीके से हेल्प कर रहे हैं?
हम्म। आ, सर देखिए, वैसे कंसेप्ट हमारा ये रहता है कि अगर किसी का नॉर्मल किराने की दुकान है और अगर उनको Sevenheven के साथ जुड़ना है तो उनको स्विच करना पड़ेगा, तो उनका सेटअप पूरा होता है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
क्योंकि देखो सर, किराने की दुकान अगर आप सुपरमार्केट बोलोगे लेकिन दिख नहीं रहा है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है।
हाँ।
आपको हाइजीन मेंटेन करनी है, रैक्स लेआउट वगैरह आपका प्रॉपर होना चाहिए, किस तरीके से डिस्प्ले होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें कस्टमर, क्योंकि देखो जब एक सुपरमार्केट डिज़ाइन किया जाता है ना तो काफ़ी सारी स्टडीज़ की जाती है कि कस्टमर का आई कॉन्टैक्ट लेवल क्या है, बच्चे की अगर खाने पीने की चीज़ है वो किस साइड पे रखनी चाहिए, तो ये पूरा डिज़ाइन होता है जिसमें एक्सपर्ट टीम बैठ के डिज़ाइन करती है, क्योंकि हर स्टोर अलग होता है और हर स्टोर हर एरिया के अकॉर्डिंग अलग होता है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
जैसे आप बिहार में जाएंगे तो बिहार में तो ब्रांडेड प्रोडक्ट मिलना ही बहुत मुश्किल हो जाता है, है ना।
हाँ। अब एक नॉर्मल किराने वाला है, वो अब सारा सामान अपनी दुकान के अंदर रखा है, और सबसे इंपॉर्टेंट होता है सुपरमार्केट में हम जाते हैं तो ज़्यादा चीज़ें खरीद के आते हैं, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो और किराने वाला यहाँ पे अगर सुपरमार्केट खोलेगा तो ज़्यादा ही चीज़ें बेच लेगा।
देखो सर, अगर इसको हम बात करें तो जैसे डाबर हो गया, कंपनी है डाबर, बहुत अच्छी कंपनी है, है ना।
हम्म, हम्म।
अगर मैं आपसे पूछूंगा ना कि आप मुझे डाबर के प्रोडक्ट का नाम बताइए, तो आप मुझे शायद एक या दो प्रोडक्ट, चार पांच भी नहीं बता पाओगे सर।
चार पाँच मैक्सिमम बता पाएंगे। हाँ, हाँ।
<laughs> क्योंकि जो किराने वाले क्या करते हैं, जो बिकता है सिर्फ वही सामान रखते हैं।
<laughs> हाँ। हाँ।
लेकिन सुपरमार्केट में क्या है कि आपको वाइड रेंज ऑफ कैटेगरी मिलती है, है ना।
हम्म, हम्म।
इसमें सर एक्सपायरी वगैरह का तो कुछ है ही नहीं इशू, एक्सपायर होता है आप इन्फॉर्म करिए कंपनी को, कंपनी आपका माल लेके जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो भी टर्म एंड कंडीशंस होते हैं कंपनी आपको ऑलरेडी बता देती है।
अच्छा।
अब जिस चीज़ को आपको ऑलरेडी पता है उसके बाद वो गलती करे तो उसमें तो ना गलती उनकी है, गलती आपकी है कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हो, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी इसमें एक्सपायरी वगैरह का आपके ज़्यादा इशू नहीं होते हैं, तो आप वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट रखते हैं, इससे कंपनीज़ को फ़ायदा होता है।
हम्म।
कंपनीज़ को क्या फ़ायदा होता है कि आप उनके सारे प्रोडक्ट को पुश कर रहे हो, जिसका वो एडवर्टाइजमेंट वगैरह भी देते हैं, वो एक अलग इनकम है।
हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
<laughs> वो जो सुपरमार्केट आप ओपन करेंगे तो आप समझेंगे उन चीज़ को डिटेल में।
हम्म। हम्म। तो Sevenheven का पूरा प्रोसेस क्या है? अगर मुझे Sevenheven की फ्रेंचाइजी चाहिए तो आप कैसे करोगे पूरा हमारे लिए?
आ, मैं आपको अगर जैसे कि कंपनी की अगर फ्रेंचाइजी आपको लेनी तो देखो इसमें दो तीन मेन मेन रिक्वायरमेंट हमारी होती है।
हम्म।
पहले तो हमारी रिक्वायरमेंट क्या है कि आपके पास एक एरिया होना चाहिए, खुद का हो तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि अगर खुद के स्टोर होते तो ना फेलियर के चांसेस ही ख़त्म है, है ना, जीरो परसेंट चांस है फेलियर के।
हम्म। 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 ऐसा क्यों?
अगर क्योंकि जब आपको एक्सपेंस नहीं देना, किसी चीज़ का आपको एक्सपेंस नहीं देना,
हम्म। और प्रोडक्ट तो मैंने लेकिन खरीद लिया है तो।
हाँ, तो वो सर देखो इसका मैंने आपको ये तो बोला कि अगर आप अपनी जगह पे लोकेशन, सर आप बताइए कि अगर आप पंद्रह बीस लाख रुपए कहीं लगाने जा रहे हो तो सर आप आँख बंद करके तो नहीं लगाओगे, आप खुद से भी एक मार्केट एनालाइज करोगे ना कि इस जगह पे चल सकती है, मेरी लोकेशन परफेक्ट है खोलने के लिए, है ना।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद कंपनी सर्वे करती है हमारी, कंपनी देखती है, अगर हमारी कंपनी को लगता है, देखो सर पैसा दस लाख पंद्रह लाख सेम इन्वेस्टमेंट उस जगह पे भी होनी है जहाँ आप सोच रहे हो, और सेम इन्वेस्टमेंट वहाँ भी होनी है जहाँ कंपनी आपको अलाउ करेगी।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो कंपनी प्रेफर करती है अगर वहाँ पे लोकेशन आपकी नहीं फाइनल होती है तो या तो आप दूसरी देख लो।
आप सर्वे किस पैरामीटर पे करते हो?
आ, सर्वे देखो सर, हम जाते हैं, हमारी टीम जाती है तो तीन चार किलोमीटर एरिया हम लोग सर्वे करते हैं, कितने स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, हॉस्पिटल है, अगर मतलब रेस्टोरेंट्स हैं, अगर किस तरीके, क्योंकि हर एरिया अलग होता है।
हम्म। हम्म।
जैसे कोई पीजीज होती हैं, कई पीजीज होती हैं, हाँ हाँ, अगर हाईवे की तरफ है तो हम लोग कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ज़्यादा डालते हैं, मतलब अलग अलग स्टोर के लिए strategies अलग अलग तरीके से बनाई जाती है बेसिकली।
मतलब वहाँ की हाँ बाइंग कैपेसिटी आप देखने की कोशिश करते हो। हम्म। हम्म।
प्रोडक्ट वही रहते हैं। जैसे कहीं आपने अगर हाईवे पे स्टोर डाला सर, तो वहाँ पे हर किसी को पता है कि स्नैक्स डालना है, स्नैक्स ज़्यादा निकलेगा, लेकिन कौन सा स्नैक्स निकलेगा?
हम्म। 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 हाँ। हम्म।
बिहार में लोग लेस खाते हैं, हल्दीराम क्या ज़्यादा खाते हैं, है ना।
हाँ।
तो ये चीज़ें कई जगहों पे मैंने देखा।
हम्म।
मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। जैसे जम्मू गया था मैं, जम्मू में हमारी जब चीज़ें देखी मैंने वहाँ, तो वहाँ क्या था ना कि लोग कोका कोला बेच ही नहीं रहे, कोका कोला का डिस्ट्रीब्यूटर पेप्सी बेच रहा है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
<laughs> क्यों बेच रहा है?
हाँ।
क्यों कोका कोला पे मार्जिन कम है?
हाँ।
लोगों ने रिमूव कर दिया।
हम्म। हम्म।
फिर हम लोगों ने कोका कोला को, आप अगर वीडियो हो तो आप प्ले करिएगा हमारी जम्मू के स्टोर की, तो हमने वहाँ पे कोका कोला को डिस्प्ले दी वापस से।
हम्म। अच्छा।
क्योंकि हमारा सर देखो, हम किसी कंपनी के लिए हित में काम नहीं कर सकते।
हम्म।
जैसे अगर मैं सिर्फ कोका कोला को प्रेफरेंस देने लगा, पेप्सी को मैंने साइड कर दिया, तो इसमें लॉन्ग टर्म में मुझे नुकसान होगा।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए हम सारे ब्रांड्स को एकदम बराबर प्रायोरिटीज़ देते हैं।
हम्म।
हमारी कोशिश ये रहती है कि छोटे से छोटे स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांड्स के प्रोडक्ट हमारी franchise सेल आउट कर पाए।
तो कितना एरिया चाहिए होगा हमें?
सर देखो मिनिमम जैसे इसमें ना सर देखो, अगर आप जॉब से परेशान हो गए हो, ज़्यादातर लोग परेशान हैं, तो अगर जॉब से परेशान हो तो आप छोटे से स्टार्ट कर सकते हो, 300 से लेके 1000 स्क्वायर फीट तक के बीच में आप स्टार्ट कर सकते हो।
हम्म। हाँ। अच्छा।
तो मैं इस चीज़ की सर एश्योरिटी देता हूँ कि जो गवर्नमेंट जॉब में आप इनकम करोगे वो एक सुपर मार्केट से आपको अच्छा खासा आ जाए।
हम्म। कितने दिन के अंदर?
ये सर देखो सेल तो फर्स्ट डे से अच्छी जाने लगती है, लेकिन एक अगर आप लोगों तो मान लो चलो 3 से 6 महीने के बीच में, 3 से 6 महीने के बीच में प्रॉपर्टी खुद की है तो पहले महीने से ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ
इसको हम स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। जै-, जैसे आपने सर्वे कर लिया, उसके बाद क्या करते हो आप?
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ जी। आ, जैसे हमारी टीम पहुंची, फिर उसके बाद उसके बाद वहाँ पे साइजेस वगैरह लेते हैं, डिज़ाइन होता है, मतलब प्रॉपर इंटीरियर का डिज़ाइन होता है, कहाँ कहाँ रैक लगने हैं, एंट्रेंस कैसे होनी है, काउंटर कहाँ रखना है, मतलब पूरा वो टीम है इंटीरियर डिज़ाइन करती है।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
पूरा इंटीरियर डिज़ाइन करने के बाद फिर हमारी टीम जाती है परचेजिंग, जो परचेज कराते हैं, बेसिकली परचेज मैनेजर होते हैं, बैक एंड से वो मतलब कंपनी से कोऑर्डिनेट करके वहाँ पे सारा डेटा वगैरह एनालाइज करके वो लोग परचेजिंग वगैरह कराते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
परचेजिंग वगैरह करें, फिर उसके बाद हमारी मार्केटिंग टीम होती है जो मार्केटिंग मार्केट स्ट्रेटेजी बनवाती है।
हम्म।
मार्केटिंग में जैसे कंपनी क्या है कि जैसे बोर्ड लगाती है, आपके आसपास के 2-3 किलोमीटर में हम लोग बोर्ड होर्डिंग्स लगाते हैं, पैम्पलेट बांटते हैं, ई रिक्शा से प्रमोशन करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो ज़्यादातर ना ई रिक्शा का बहुत अच्छा है, कम कॉस्ट में बहुत अच्छा रिजल्ट है ई रिक्शा को लेके।
हम्म, हम्म।
ई रिक्शा पे मतलब रिकॉर्डिंग्स वगैरह करा दी, उसके बाद वो पूरा 3 किलोमीटर में घूम रहा है।
अच्छा।
इसे क्यूरियोसिटी होती है लोगों को, एक बार सुनोगे ना आप सोचोगे क्या है, लेकिन आप जब 2-3 बार 4 बार 5 बार उस चीज़ को सुन रहे हो ना, फिर आपको क्यूरियोसिटी होगी ऐसा क्या खुला है Sevenheven.
हम्म। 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 हम्म।
आप कहते हैं ना कि आप लोगों तक पहुँच जाओ, बिजनेस आपके पास खुद पहुँच जाता है।
सही बात है।
तो Sevenheven का ये रहता है एज मच एज पॉसिबल और एज सुन एज पॉसिबल हम लोगों तक पहुँचे और लोग हमारे स्टोर पे शॉपिंग करने हैं। और बाकी कस्टमर्स के लिए भी कई बेनिफिट्स होते हैं, जैसे अभी हम लोग न्यू ईयर पे ऑफर चला रहे हैं सभी स्टोर्स पे कि कोई, मैं आपको दिखाऊंगा आप चलाइएगा, उस पर हज़ार रुपये दस मतलब नौ सौ निन्यानवे की शॉपिंग पे हंड्रेड रुपीज़ का कुछ गिफ्ट हैम्पर वगैरह कंपनी दे रही है।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो ये हमारे जो लॉयल कस्टमर्स हैं उनको भी रेगुलर शॉपिंग पे मिलता रहता है, कनेक्टेड रहते हैं लोग।
हम्म, हम्म, हम्म। तो जैसा कि आपने बताया यहाँ पे कि हम पोस्टर और अलग-अलग तरीके से मार्केटिंग करते हैं, और अगर तब भी सेल नहीं आई तो फिर क्या करेंगे?
आ, सर देखिए सेल का ना इसमें क्या होता है कि अगर हम जैसे पहले तो हमारी जो फ्रेंचाइजी है वो एनालाइज करके हमें लोकेशन दे रही है, फिर हमारी टीम जा रही है, और पॉसिबल नहीं होता है कि इतना एनालाइज करने के बाद स्टोर ना चले उस जगह पे, मतलब सेल ना आए।
हम्म। हम्म।
तो पहले हम देखते हैं तीन से चार छः महीने।
हम्म, आप जैसे सौ फ्रेंचाइजी है, किसी के साथ तो ऐसा प्रॉब्लम हुआ होगा, कुछ केस बताइए।
हाँ, हमारे एक हमारी फ्रेंचाइजी थी, आ, ये शायद उड़ीसा की थी, मतलब एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है।
अच्छा। हम्म।
तो उनका थोड़ा ना फर्स्ट फ्लोर पे था, लेकिन वो बहुत मेहनती थे, क्योंकि उन्होंने जब कंपनी फाइनल भी करे तो उनकी मेहनत की वजह से उन कंपनी ने दिया उनको, ठीक है आप इतना कमिटमेंट कर रहे हो, अब देखो सर आपका काम है, कोई मैं आपको बोलूँ मैं चलाऊँगा, मैं गारंटी लेता हूँ <laughs> तो आप भी वहाँ थोड़ा फ्लेक्सिबल होते हो।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
तो कंपनी ने दिया, तो उन्होंने, आप बिलीव करिए, फर्स्ट फ्लोर पे ऐसे एरिया में उन्होंने पच्चीस तीस हज़ार की सेल पहुँचा दी।
हम्म। अच्छा।
खुद मार्केटिंग, खुद से उन्होंने मार्केटिंग की है कंपनी की।
अच्छा।
हम्म, फिर कंपनी ने देखा जब इतना एफर्ट लगाते हैं और अब सीख चुके, इन्हें जानता है, ये समझ गया कि कैसे सुपर मार्केट चलाया जाता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो फिर कंपनी ने क्या किया, उनको खुद एडवाइस किया कि आप इसको ग्राउंड फ्लोर पे लाइए और मार्केट प्लेस में लाइए, क्योंकि इतनी मेहनत अगर आपने उस लोकेशन पे कर दी तो शायद आप लाख रुपए की सेल पे पहुंच जाएंगे।
हम्म। हम्म।
और टच विद सर,
तो उनको सेल आई?
हाँ हाँ बिल्कुल सर, हमारे तो आप अगर देखोगे कई सारे फ्रेंचाइजी के रिव्यू पड़े हुए हैं साल डेढ़ साल से जो चला रहे हैं यूट्यूब पे।
अच्छा। अच्छा। तो जैसे आपने बताया वो फर्स्ट फ्लोर पे था, फिर ग्राउंड फ्लोर पे लाए, तो जो इंटीरियर वगैरह आपने बनाया था वो उसका क्या हुआ?
हाँ, रेडी टू मूव रहता है आपका, मतलब मिनिमम कॉस्ट होगा बीस तीस पचास हज़ार रुपये खर्चे में पूरा सेटअप आपका नीचे आ जाता है।
अच्छा। अच्छा, वो पूरा हम कहीं भी उठा के पोर्टेबल है, कहीं भी ले जा सकते हैं।
हाँ, रेडी टू मूव है, रेडी टू मूव, खाली पेंट और पुट्टी नहीं निकलेगी, बाकी सब निकल जाता है। <laughs> पेंट पुट्टी छोड़ दो तो आप सब निकाल सकते हो।
<laughs> ओके। तो अभी जैसे कि मैंने फ्रेंचाइजी ले लिया, आपने सर्वे कर लिया, मार्केटिंग हो गई, ये प्रोडक्ट कहाँ से आता है आपका?
हम्म, हाँ। हाँ सर देखिए, प्रोडक्ट में क्या है ना, जैसे आ, अगर हम लोग यहाँ से कोई वेयर हाउसिंग वगैरह नहीं रखते हैं, क्योंकि वेयर हाउस अगर आप रखोगे तो उसकी कॉस्ट आती है, मतलब वेयर हाउस अगर कोई चला रहा है तो विदाउट कॉस्ट तो चलेगा नहीं वेयर हाउस, उसकी मैन पावर लग रही है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, है ना।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग जो हमारा एंड है, जैसे कि अगर मान कोई भी एक लोकेशन पे हमारा स्टोर आ रहा है, तो हम लोग उनकी फिलिंग जो है आसपास के ही डिस्ट्रीब्यूटर से हो गया, वेंडर से हो गया, सी एन एफ से हो गया, उनसे कराते हैं।
हम्म। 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 अच्छा, और यहाँ पे मार्जिन का क्या गेम है?
हम्म। देखो सर, मार्जिन का क्या है ना कि अगर मैं अगर मार्जिन पे बात करूँ तो मार्जिन क्या है ना कि अगर आप कंपनीज़ के वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट रखते हो <clears throat> तो कंपनी मार्जिन आपको ऑफर करती है, है ना।
हम्म। अच्छा,
दूसरी चीज़ क्या है कि अगर मार्जिन की बात हम लोग करते,
थोड़ा सा मार्जिन डिस्क्लोज करिए, मतलब अराउंड कुछ प्रोडक्ट के बारे में बताइए।
देखो सर मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि आप मॉडर्न ट्रेड, जनरल ट्रेड और मॉडर्न ट्रेड दो तरीके के ट्रेड होते हैं, है ना।
हम्म।
जनरल ट्रेड जो होते हैं, जैसे जो लोकल किराने वाला है वो जनरल ट्रेड में ट्रेड करता है, वो वही प्रोडक्ट खरीदता है जो उसके यहाँ चलते हैं, दो तीन प्रोडक्ट हर ब्रांड से लेता है और उसको बेचता है।
हम्म। हाँ। हाँ।
जैसे क्लिनिक प्लस आप देखोगे सुपर मार्केट के अंदर कभी पाउच सेशन नहीं देखोगे आप, वहाँ पे बॉटल मिलती है, तो मार्जिन यहाँ डिफरेंस हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा है Sevenheven के साथ आप जुड़ते हो, जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूँ, आप सुपर मार्केट खोलने जा रहे हो, है ना, आपने लेट सपोज कि आपने परचेजिंग कराने गए और आप किसी एक प्रोडक्ट का नाम हो, जैसे शैम्पू हो गया, कोई कंपनी एच की हेड एंड शोल्डर शैम्पू है, सॉरी पी एन जी का है हेड एंड शोल्डर शैम्पू, आप मुझ पर आए, आपने मेरे पास आए और मेरे से बोल रहे हो कि मेरे को हेड एंड शोल्डर का शैम्पू चाहिए, मैंने आपको बोला बारह परसेंट का मार्जिन है, आपको बारह परसेंट पे लेना पड़ेगा।
हम्म। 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 हाँ।
क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि आपके पास आइडिया नहीं है, है ना, आपको पता नहीं इसका एक्चुअल मार्जिन क्या है।
हम्म। हम्म।
और मार्जिन हल्के फुल्के स्कीम वगैरह चेंज होती रहती हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर उसके बाद भी देखें सर आप अच्छा खासा डिस्काउंट कस्टमर को दे पाते हो क्योंकि मॉडर्न ट्रेड में आपका यूजुअली मॉडर्न ट्रेड में होता है और सारी कंपनियाँ मॉडर्न ट्रेड में डालती नहीं है कंपनी। क्योंकि सर देखो जो मेन कंपनियाँ हैं जिनका माल ज़्यादा कंज्यूम होना है उनको मॉडर्न ट्रेड में कन्वर्ट करा के फ़ायदा है। जो छोटी छोटी मोटी कंपनी जिनका दो हज़ार चार हज़ार दस हज़ार का माल आना है उनको मॉडर्न ट्रेड में आप करोगे क्वांटिटी दबा के आपको दे देंगे बिकेगा नहीं कोई फ़ायदा नहीं नुकसान है। है ना? नुकसान ऐसा नहीं कि आपका वो वापसी नहीं उसकी वापसी है।
हम्म।
नुकसान ये कि वो शेल्फ पे आपकी जगह घेर रहा है।
हम्म।
शायद वो वहाँ पे ना होता तो आप कुछ और प्रोडक्ट रख के बेच रहे और सुपर मार्केट का कंसेप्ट है सर मैं हर किसी को कहता हूँ मिट्टी पैक करके बेच दो बिकता है।
तो वो बिक रहा होता <laughs> सही बात है। यहाँ पे मुझे मार्जिन पे एक चीज़ और बताइए क्योंकि ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं। अब एक नॉर्मल किराने वाला है और एक आपका सुपर मार्केट वाला जो है इन दोनों में मार्जिन का कुछ डिफरेंस होता है?
हम्म। हाँ होता है ना। मतलब अगर ओवरऑल देखेंगे तो एक किराने वाले को जो फ़ायदा होता है दस बारह परसेंट का होता है।
हम्म।
एट दी एंड जब वो अपनी कैलकुलेशन करता है ना तो किराने वाला क्यों सर्वाइव कर रहा है? वो दो लाख की सेल करता है उससे ज़्यादा मेरे हिसाब से दो तीन लाख से ज़्यादा सेल नहीं जाता क्योंकि वो उससे ज़्यादा करना भी नहीं चाहता। उसको पता है कि मेरे को और प्रोडक्ट लाने पड़ेंगे फिर एक्सपायरी देखनी रेट कटिंग बहुत चीज़ें उसको मतलब एक्सपेंसेस बढ़ेंगे। और आज के डेट में इंसान की फितरत है बहुत कम लोग होते हैं जो आगे रिस्क लेते हैं।
हाँ।
है ना तो बहुत कम लोग रिस्क वो दो तीन लाख के सेल करते हैं बारह पंद्रह परसेंट का मार्जिन जेब में रखते हैं यानी कि वो तीस चालीस पचास हज़ार रुपये कमा रहा है महीने का वो इसमें खुश है है ना। अब सुपर मार्केट में क्या है कि आपके मार्जिन बढ़ जाते हैं। वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट रख रहे हो आप। एक ना एवरेज से मैं आपको समझाता हूँ मार्जिन का। सबसे कम मार्जिन है ग्रोसरी पे, आटा दाल चीनी चावल तेल सबसे कम मार्जिन है।
अच्छा।
ठीक है, इससे ज़्यादा मार्जिन आपको मिल ही नहीं सकता। ठीक है, उसके बाद आपका आ जाता है F M C G product. F M C G product में जैसे कि नेस्ले हो गया, पार्ले हो गया, बेटा जितनी भी कंपनियां एफ एम सी जी में वर्क करती हैं, तो इस पर आपको जो मार्जिन मिल जाता है, मार्जिन आपका इंक्रीज हो जाता है, पंद्रह से बाईस परसेंट तक के बीच में आपका मार्जिन चला जाता है।
अच्छा।
उसके बाद आपका आ जाता है ब्यूटी प्रोडक्ट। ब्यूटी प्रोडक्ट में पच्चीस से तीस पैंतीस चालीस तक मार्जिन चला जाता है। उसके बाद आप जैसे जैसे कैटेगरीज बढ़ा रहे हैं, प्लास्टिक आइटम हो गया, अब होम अप्लायंस हो गए, होम क्लीनिंग आइटम हो गए, इन सब में बहुत मार्जिन है सर। अब जैसे आप सर किसी सुपरमार्केट में जा रहे हो तो आपको पोछा भी लग रहा है, आपको तेल भी लग रहा है, आपको साबुन भी लग रहा है, और आपको सर आटा दाल चावल चीनी भी लग रहा है। दस किलो से ज़्यादा चावल पूरे दिन में नहीं, महीने में नहीं खाता कोई।
हाँ।
दस से पंद्रह बीस, ज़्यादा कंजप्शन है, ज़्यादा बड़ी फैमिली है, तो तेल भी ज़्यादा लगेगा उस टाइम पे।
हाँ। हम्म, हम्म,
तो ये रहता है।
तो अगर यहाँ पे जैसे कि हमें प्रोडक्ट अपने सुपरमार्केट में फिल करना है तो क्या ये आप करवाओगे या फिर हमें खुद से लेके आना पड़ेगा?
नहीं नहीं, कंपनी कर, कंपनी कराती है।
अच्छा, कंपनी के थ्रू होता है।
हमारी डेडिकेटेड टीम है सर। देखो अगर Sevenheven की आप बात करो सर, हमारा सपोर्ट सिस्टम बहुत अच्छा है।
अच्छा।
क्योंकि सर आप भी जानते हो अगर कंपनी नाम बनाने आई है तो सपोर्ट सिस्टम अच्छा होगा तभी नाम बना पाएगी, है ना। और <clears throat> हमारे सपोर्ट सिस्टम में क्या, हमारी ऑपरेशन टीम है।
हम्म।
जैसे कोई फ्रेंचाइजी सपोज आज ओपन कर लेता है स्टोर, तो उनकी ट्रेनिंग होती है पंद्रह दिन पहले से, मतलब पंद्रह दिन की ट्रेनिंग होती है, सात दिन पहले, सात दिन ओपनिंग के बाद।
तो सर हमें पता स्टोर मैनेजर स्टोर चलाएगा, लेकिन सर स्टोर मैनेजर परमानेंट नहीं है, मानते हो?
हम्म। हम्म। हाँ।
वो उसको कल अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, चला जाएगा, आपकी बहस हो गई चला जाएगा, है ना, और एक टाइम बाद वो लेजी हो जाएगा।
वो चला जाएगा छोड़ के। हम्म। हाँ।
लेकिन जो उस बिजनेस का मालिक है वो कभी लेजी नहीं होगा।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए कंपनी उनको ट्रेनिंग देती है प्रॉपर, उनको आना चाहिए, चलाना नहीं है, उनको सारे काम आने चाहिए, क्योंकि सर इतना टफ है ही नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
जिसने सर दस पंद्रह लाख रुपए कमाए ना लगाने के लिए, वो इतना समझदार है।
हाँ, सही बात है।
<laughs> तो हम पंद्रह दिन की उनको ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग हो गया, परचेज हो गया, रीपरचेज हो गया, कि अगर स्टोर लेवल पे कोई प्रॉब्लम आती है, लेट्स सपोज कि हमें माल चाहिए और store manager on the spot छुट्टी मार ली, एम्प्लॉय को कोई भरोसा नहीं है,
हाँ।
वैसे बैकअप तो रहता है, मान लीजिए दोनों छुट्टी पे चले गए, आप आपको तो बेचना है, तो आप क्या करेंगे?
हम्म हम्म। हाँ।
अगर उस टाइम पे आपको खुद आता होगा तो वो काम आप किसी से भी करा सकते हैं, या फिर आप एक कॉल कर देंगे, उस कॉल से आपका काम हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। आपका सॉफ्टवेयर क्या हेल्प करता है?
आ सर देखिए सॉफ्टवेयर क्या है कि इसमें देखो जैसे कि आपके सारे आ, जो इन्वेंट्री है, सारी इन्वेंट्री आप पता कर सकते हैं क्या इन्वेंट्री क्या है, क्या आप डिस, मतलब डिस्काउंट्स दे रहे हो, क्या ऑफर चल रहे हैं, कितने कस्टमर हमारे पास मंथली विजिट कर रहे हैं, कौन ऐसे कस्टमर है जो तीन महीने बाद हमारे स्टोर पे नहीं आ रहे हैं, ये पूरा डेटा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
देखो सर मेन चीज़ क्या होता है ना कि हम लोग मार्केट को लीड कैसे कर पा रहे हैं।
हम्म।
अब शायद बुरा गलत नहीं होगा अगर मैं बोलता हूँ मैं मार्केट franchise मार्केट को हम लोग लीड कर रहे हैं। क्यों कर पा रहे हैं?
हम्म।
क्योंकि हम लोग डेटा एनालाइज बहुत करते हैं, हमारी टीम है डेटा एनालाइज करने के लिए।
हम्म। कैसे? उसमें उसमें क्या करते हैं आप लोग?
और सर डेटा एनालाइज क्या होता है, जैसे कि अलग अलग स्टेट से हम लोग डेटा करते हैं, डेटा मंगवाते हैं, हमारे स्टोर जो चल रहे हैं, तो वहाँ हम हाई डिमांड प्रोडक्ट देखते हैं कि हाई डिमांड में क्या है, और इससे हम फ्रेंचाइजी को भी हेल्प कर पाते हैं अपनी कि सर ये किसकी क्वांटिटी बढ़ा लीजिए।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जैसे कुछ एग्जांपल से बताइए।
जैसे मान लो कि अगर कोई कहीं पे अगर जाते हैं, जैसे कि कोई कोई भी प्रोडक्ट मैगी ले लेते हैं, मैगी नाम ज़्यादा आ रहा है मेरे मुँह पे <laughs> तो मैगी का अगर लेते हैं तो अगर किसी के एरिया में कितने पैकेट मैगी बिकेंगे, अगर ये हमें ऑलरेडी पता हो तो हमारी परचेजिंग बहुत अच्छी होगी, है ना।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
हो सकता है दो पीस कम बिके दो पीस ज़्यादा बिके, लेकिन आप दो तीन पेटी एक्स्ट्रा मंगा लो ऐसा पॉसिबल है, दो तीन पेटी कम मंगाओ तो ऐसा पॉसिबल नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये काफ़ी चीज़ें हेल्प करती है। और सर आपको पता है जो डेटा पे वर्क करेगा वही इन फ्यूचर सर गेम ही डेटा का है।
हम्म हम्म।
बड़ी बड़ी जाइट कंपनियां बड़ी क्यों होती जा रही हैं? क्योंकि उनके पास डेटा है।
हम्म। अभी आपने एक चीज़ बताया कि अगर कोई कस्टमर मेरे पास दो महीने बाद नहीं आ रहा है तो आप उसका डेटा देखते हो, फिर क्या करते हो आप उस?
हाँ, फिर बैकएंड से कॉल जाती है हमारी टीम से, उनसे फीडबैक लिया जाता है कि सर आप नहीं आ रहे हैं।
अच्छा।
तो कई बार क्लाइंट अगर जैसे मूव कर गया होता है तो वो हम उन, हमारी टीम उनको ऑफर देती है, पाँच दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देती है कि आप अपनी फैमिली में बोल सकते हैं।
हम्म।
तो वो लोग भी आते हैं फैमिली वाले, कोई भी सर आपको अगर कुछ दस परसेंट डिस्काउंट मिल गया आप अपनी फैमिली को बता दोगे, फ्रेंड्स को बता दोगे सर मेरे को डिस्काउंट मिला तुम जाके एक बार देखा हो।
हम्म हम्म हम्म, हाँ। तुम जाके ले लो, हाँ।
हाँ, तो ये चीज़ है। और जैसे कि कोई कभी कभी हमारे जैसे किसी स्टाफ ने अगर उनसे बदतमीज़ी कर दिया, अगर ऐसा रेयर का चांस निकल जाता है या उनको प्रोडक्ट कभी अवेलेबल नहीं मिल पाया, हाँ प्रोडक्ट मान लो अवेलेबल नहीं हो पाया, तो एक फीडबैक कॉल चली जाती है, उनको अच्छा लगता है कि हमें पूछा भी जा रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। शॉप है तो ये सब होता रहेगा। हम्म।
तो अगर कोई दिक्कत होती है हम उसको सॉल्व करते हैं, मनाते हैं <laughs> और नहीं होती है तो अच्छी बात है।
अच्छा। हम्म हम्म।
और वो अपना कोई प्रॉब्लम बताते हैं कि बाहर हैं या वो, तो उनकी फैमिली में
हम्म।
तो आपके यहाँ कौन मतलब कौन कौन से बेसिकली ब्रांड के प्रोडक्ट के साथ टाई अप है आपका?
सर बहुत है। अगर अगर H U L P N G I T C Nestle Parle Britannia जितनी बड़ी कंपनीज हैं इन सब के प्रोडक्ट्स हम लोग अपने स्टोर पर डालते हैं।
जैसे ये कुछ नाम। हम्म हम्म
और जैसे कई जगहों पे कुछ नए प्रोडक्ट्स होते हैं तो इनको भी इंट्रोड्यूस कराते हैं।
हम्म
तो चलता रहता है सर। देखो सुपर मार्केट के अंदर आप नई कोई कैटेगरी बढ़ाते हो, कोई रिमूव करते हो, तो ये चीज़ें चलती रहती है।
हम्म। तो आप यहाँ पे जैसे कि Sevenheven की फ्रेंचाइजी दे रहे हो, अगर मैं खुद से अपना सुपर मार्केट अगर ओपन कर लूँ तो उसमें और मेरे में क्या डिफरेंस होगा?
आ, सर देखिए, अगर मेन अगर मैं मेन बात करूँ तो देखो जैसे अगर हम कोई बिजनेस खुद स्टार्ट करते हैं तो हमें पहले बहुत सारी स्टडी करनी पड़ती है, है ना, कि आप तीन चार छः महीने स्टडी करोगे, लेकिन स्टडी करने से आप प्रोस तो पता चल जाए, कॉन्स नहीं समझ में आता, है ना।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें क्या है ना, जब आप खोलोगे सुपर मार्केट तब तक ठीक है क्या मार्जिन आपका चला गया है वो आपको पता नहीं चलेगा, वो पता चलेगा छः महीने बाद, है ना।
हम्म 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 हाँ।
कई ऐसे प्रोडक्ट आप खरीद लोगे जो आपके स्टोर से मूव नहीं होगा।
हम्म हम्म
अब मैं एक छोटी सी चीज़ आपको बताता हूँ कि जो भी आप, जैसे आप मान लो हज़ार स्क्वायर फीट का आप स्टोर खोलने जा रहे हो तो दस लाख का आपको माल डालना है, दस लाख की आपको प्रोडक्ट की फिलिंग करनी है।
हम्म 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 हम्म
तो मैं इस चीज़ की अश्योरेंस देता हूँ कि दो लाख का ऐसा प्रोडक्ट है जो आप अपने स्टोर पर डाल दोगे जो मूव नहीं होगा।
हम्म हम्म
क्यों? क्योंकि कोई भी आपके पास जब आप खुद स्टोर डालोगे तो आप करोगे जनरल ट्रेड, आपके पास जो लड़के आएंगे उनके जो समथिंग सेल्समैन होते हैं, एक एक सेल्समैन आपको पचास पचास साठ साठ हज़ार रुपये से नीचे का माल चिपकाएगा ही नहीं वो।
हम्म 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 हाँ।
और अगर आप ऐसे पचास पचास हज़ार का कैलकुलेट करो, पाँच दस कंपनी में आपका बजट खत्म, तो आप ना प्रोडक्ट रेंज अच्छा डाल पाओगे और वो अपना सेल टारगेट आपके साथ पूरा करके चले जाएंगे और फिर रिटर्न वगैरह लेंगे नहीं, तो लॉन्ग टर्म में नुकसान है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म
लेकिन फिर अगर Sevenheven की फ्रेंचाइजी लेते हो तो सर पहले तो आपकी फीलिंग बहुत अच्छी होती है, प्रोडक्ट की फीलिंग है, आप वीडियोस वगैरह शेयर कीजिएगा, उसमें आप देखो वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स है।
हम्म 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 हम्म
कोई भी हम लोग ऐसा नहीं स्टॉक कि हम किसी चीज़ का जैसे फेस वॉश मंगा रहे हैं बारह पीस मंगा रहे हैं, हम लोग तीन वही क्वांटिटी डालेंगे, मिनिमम क्वांटिटी।
हम्म
हम लोग क्वांटिटी पे ज़्यादा वर्क फोकस नहीं करते हैं, हम लोग रेंज पे फोकस करते हैं कि स्टोर में वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट रहना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
अगर हम छोटा स्टोर भी तीन सौ स्क्वायर फीट का डाल रहे हैं तो हम चार पाँच लाख में सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा रेंज हम वहाँ पर डालें ताकि कस्टमर आ रहा है, ठीक है तीन पीस है दो बिकेंगे दोबारा आ जाएगा, है ना।
हम्म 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 हम्म
तो ये चीज़ है, तो इसलिए एक तो ये फ़ायदा होता है।
हम्म
दूसरा ये फ्रेंचाइजी फर्स्ट डे से एक उनको हेल्पिंग हैंड रहता है।
हम्म
अगर वो खुद स्टोर खोल रहे हैं तो उनको समझाने कोई प्रॉब्लम आती है वो किससे डिस्कस करेंगे, है ना।
हाँ।
<clears throat> लेकिन यहाँ पे क्या है, हमारी एक एक्सपर्ट टीम है, है ना, और हर चीज़ एक्सपर्ट टीम परचेज में है, मार्केटिंग में है, सारी चीज़ों में हमारी एक्सपर्ट टीम है।
हम्म हम्म हम्म
अब खुद का स्टोर उन्होंने खोल लिया, लेस सपोज सेल नहीं आई तो वो क्या करेंगे, दस लाख को बंद कर देंगे, दस लाख का नुकसान दो दिन में कर लेंगे, कर लेंगे ना, क्योंकि उनके पास मार्केटिंग, या तो फिर वो मार्केटिंग में पैसा लगाएंगे, जो चल गया तो अच्छी बात है, नहीं चला तो मार्केटिंग का पैसा बर्बाद।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन जब एक्सपीरियंस, जैसे हमारी कंपनी अगर कोई मार्केटिंग कर रही है, परचेजिंग कर रही है, तो सर सौ आउटलेट है, कंपनी आपके साथ सौ आउटलेट्स का, एक सौ एक आउटलेट्स का एक्सपीरियंस लेके आती है और वो आपके साथ शेयर करती है, आपको आगे होने वाले नुकसान से वो फर्स्ट डे ही आपको बचा लेती है, है ना।
हम्म। हाँ। हम्म।
बाकी हर जगह पे हल्का फुल्का तो देखो चेंजेस करना पड़ता है।
हम्म।
अगर मैं बोलूँ दिल्ली में ज़्यादा स्टोर चल रहा है वैसा बिहार में चलेगा तो पॉसिबल नहीं है, थोड़ा फ्लेक्सिबल होना पड़ता है।
हम्म।
कस्टमर का है, जैसे वहाँ के लोग हैं मैथिली ज़्यादा बोलते हैं तो आपको स्टोर मैनेजर ऐसा रखना पड़ेगा जो मैथिली भी अंडरस्टैंड करता हो, हाँ, जो लोकल लेवल पे अटेंड कर सकें।
हाँ। तो हाँ, उनकी आवाज़ समझ सके उनकी लैंग्वेज।
मेन तो सर सेल है ना, आप कैसे ला रहे हो, आप इंग्लिश बोल के लाओ, मैथिली बोल के लाओ, चाहे आप हिंदी बोल के लाओ, सेल है, मेन सेल है कि आप सेल कैसे ला रहे हो।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। अभी आपने 101 जो आपने फ्रेंचाइजी ओपन कर लिया तो आपको मार्केट बहुत ज़्यादा समझ में आ चुका होगा। सबसे बड़ा पेन पॉइंट इस मार्केट का क्या होता है? प्रॉफिट्स तो हैं, पेन पॉइंट क्या होता है कुछ?
हम्म, मैं समझा नहीं क्या पिन पॉइंट
मतलब कि अ, अगर कोई भी फ्रेंचाइजी डालता है तो क्या आदमी को प्रॉब्लम भी आ सकती है? जैसे कि मार्केट में बहुत सारी कंपनियां फ्रेंचाइजी दे रही हैं, ठीक है ना, तो या तो कोई आपकी लेगा, कोई किसी और की लेगा, तो यहाँ पे क्या चीज़ बहुत देख के आदमी को चलना पड़ेगा?
प्रॉब्लम। देखिए मैं अगर <coughs> कंपटीशन की बात करूँ, बेसिकली आप कंपटीशन की बात कर रहे हो ना सर, देखो कंपटीशन की अगर मैं बात करूँ, देखो जो फ्रेंचाइजी ले रहा है, पहली चीज़ तो ये कि अगर आपको फ्रेंचाइजी लेनी है, आपने डिसाइडेड कर लिया कि मेरे को सुपरमार्केट खोलना है, लेकिन अब आपको पता चल रहा है कि थोड़ा मेरे को अगर खोलता हूँ तो मुझे गाइडेंस चाहिए, तो फिर आप एक फ्रेंचाइजी के लिए जाते हो <clears throat> तो वो ऑलरेडी कई काफ़ी स्टडी कर चुके हैं, ऑलरेडी काफ़ी स्टडी कर चुके हैं।
हम्म, हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
अगर हमने एक सौ एक फ्रेंचाइजी को कन्विंस किया तो सर ये रेशियो तीन सौ था या उससे ज़्यादा था, लेकिन हमने खोले एक सौ एक, है ना, क्योंकि सर कंपनी हर जगह पे लोकेशन पे नहीं देती ना फ्रेंचाइजी, क्योंकि जो एरिया है जहां हमें लगता है कंपनी को कि हाँ चलेगा तो हम लोग वहाँ देते हैं।
अच्छा। अच्छा, ऐसा ऐसा क्यों? अच्छा। हम्म, हम्म।
कई जगहों पे होता है कि जैसे <clears throat> हमारे एक एक्सपीरियंस आपको शेयर करता हूँ, हमारे एक फ्रेंचाइजी थे, उनकी गवर्नमेंट जॉब थी, उन्होंने अपने वाइफ के लिए स्टार्ट किया, हमें उन्होंने बाद में बताया जब चीज़ें हो गई, आगे चली गई, एग्रीमेंट वगैरह हो गया था, तो फिर हमें पता चला उनकी वाइफ चलाएंगी, लेकिन हमें पता चला कि उनकी वाइफ को कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है और वो बिल्कुल चला ही नहीं सकते, उन टाइम ही नहीं दे सकते, गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, तो वो उनको अलाउ भी नहीं करता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो अपने हाउस वाइफ के लिए उन्होंने स्टार्ट किया, वो मैनेजर रखना नहीं चाह रहे थे कॉस्ट कटिंग के लिए, तो हमने सर वहाँ पे उनको डिनाई किया, हमने डिनाई किया, लेकिन फिर वो बाद में अग्री हुए, उन्होंने खोला और अच्छा चला रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
बूम करके जगह है एक महाराष्ट्र में, वहाँ पे।
अच्छा। तो अभी और भी और कई भी तो ब्रांड है, तो मैं उनकी फ्रेंचाइजी ले लूँ या आपके में क्या क्या डिफरेंस हो जाती है?
सर देखिए <laughs> बेसिकली क्या है ना कि अगर स्टार्टिंग था, स्टार्टिंग हमने सर्वाइव किया ये चीज़ कि लोगों को ट्रस्ट दिलाने में थोड़ा टाइम लगता था, लेकिन अब फ्रेंचाइजी खुद समझदार है, है ना।
हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
अगर जैसे आपको अगर फ्रेंचाइजी लेना, पहले आप ये नहीं है आपने हमारी प्रेजेंटेशन देखी आपने ले ली, आप सारी ऑथेंटिकेशन चेक करते हो, है ना, सारी ऑथेंटिकेशन चेक करते हो, उसके बाद ही आप किसी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेते हो।
हम्म। हाँ, क्योंकि मैं ये क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि बहुत से मैंने फ्रेंचाइजीज का देखा है कि वो आ, मतलब कस्टमर को हेल्प नहीं करते हैं बाद में, और लोग बहुत सारे कमेंट में लिखे रहते हैं, तो इस वजह से बाद में कस्टमर को बहुत प्रॉब्लम आता है।
मैं सर उन बातों में नहीं जाऊँ <laughs> मैं उन बातों में नहीं जाऊँगा।
नहीं, क्योंकि हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा वीडियो देख रहा है, अगर कल को वो आपकी या किसी की फ्रेंचाइजी लेता है, उसे क्या क्या चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट देखनी चाहिए?
सर देखिए, हमारा ना बेसिकली सपोर्ट सिस्टम बहुत अच्छा मैंने आपको बताया था।
अच्छा, तो मतलब अगर वो फ्रेंचाइजी ले रहा है तो उसे सपोर्ट सिस्टम देखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हमारा सपा सपोर्ट सिस्टम बहुत अच्छा है सर।
हम्म।
स्टोर तो आपका कोई भी खुलवा देगा,
हाँ हाँ, इंटीरियर तो कोई भी बनवा देगा।
स्टोर तो आपका कोई भी खुलवा देगा, आफ्टर ओपनिंग आपका सपोर्ट क्या कर रही है कंपनी, ये डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
अगर आपकी सेल डाउन हो रही है तो कंपनी आपके लिए क्या कर रही है, ये मैटर करता है।
हम्म।
अगर कोई वेंडर आपको माल देने से दिक्कत हो रही है, उसके बाद माल लिया प्रॉपर वो नहीं टाइमिंग लिया आपके स्टोर पे फिल कर रहा है, तो वहाँ आपको कंपनी सपोर्ट करेगी।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
रिफिलिंग में प्रॉब्लम आए, नई प्रोडक्ट कैटेगरी ऐड कराने में, तो कई चीज़ों में कंपनी आपको हेल्प करती है, जो मेरे हिसाब से अदर कंपनी नहीं करती होगी, तभी लोग ज़्यादा हम पे ट्रस्ट कर रहे हैं।
हम्म। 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 सही बात है। आपकी फ्रेंचाइजी लेने का और क्या फ़ायदा है?
सर देखिए, अगर फ्रेंचाइजी आप Sevenheven की लेते हैं तो सबसे अच्छी चीज़ तो ये है कि आपको कंपनी सारा सेटअप करके देती है, आपको किसी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और उसी के साथ कंपनी आपको स्टोर ओपनिंग के साथ साथ आपको ट्रेनिंग भी दे रही है, यानी कि आपको कंपनी वो सिखा रही है जो एक्चुअली नॉलेज आपको होनी चाहिए एक स्टोर चलाने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
एक तो ये फ़ायदा होता है उनको, मार्केट को समझने लगते हैं वो, हमारी सेल्स स्ट्रेटेजी से सीखते हैं वो, ये हो गया।
हम्म। हम्म।
अगर बात करें दो लोगों की, देखो बेसिकली बिजनेस दो लोग करते हैं, एक जो जॉब स्विच करना चाहते हैं, है ना, और एक वो जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
और मैं आपको बता दूं कि हम लोग ओनली फ्रेंचाइजी हैं जिन्होंने अभी तक बड़े बड़े सुपर मार्केट्स ओपन किए हैं।
हम्म।
महाराष्ट्र में छः हज़ार स्क्वायर फीट आपने देखा, वीडियोस भी आई हैं उनकी। जम्मू में है हमारा अट्ठाईस सौ स्क्वायर फीट, देहरादून में अट्ठाईस सौ स्क्वायर फीट, चार हज़ार स्क्वायर फीट बिहार में।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग we are the only one जिन्होंने मतलब बड़े बड़े सुपर मार्केट हैंडल किए हुए हैं।
हम्म। हम्म।
और अगर कोई छोटा इन्वेस्टर है तो वो एक कम इन्वेस्टमेंट के साथ इस बिज़नेस को स्टार्ट करें, है ना, फिर अच्छी इनकम है, डेढ़ दो लाख जैसा फिर उनकी सेल जाती है वो मिनिमम इनकम कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं, है ना, जिनको बहुत बड़े स्टोर खोलने, इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से अगर उनको स्टोर डालना है, तो ये बिजनेस उनके लिए भी बहुत सेफ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि कोई अगर बड़ा इन्वेस्टमेंट करता है तो लोकेशन उनकी बहुत प्राइम होती है, आसपास के कम से कम पाँच छः सिटीज़ कवर करते हैं, और वहाँ पे डिस्काउंट बहुत नेक्स्ट लेवल रहते हैं सर, क्योंकि आप प्रोडक्ट्स के आपने कैटेगरी बहुत बढ़ा दी कस्टमर को, मतलब आप ये समझो कि महीने का आप दो तीन महीने की शॉपिंग करा के भेज रहे हो आप।
हम्म। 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 हम्म।
<laughs> डिपेंड ये करता है कि आप कस्टमर को कितना इंगेज कर सकते हो।
हाँ।
तीन सौ स्क्वायर फीट में आप पंद्रह दिन का ही राशन दे सकते हो, हज़ार स्क्वायर फीट में आप महीने भर का दे सकते हो, है ना।
हाँ। हाँ।
फिर जैसे आप एरिया बढ़ाते हो, आप कस्टमर को उसका बकेट साइज बढ़ा देते हो, फिर आपके पास बड़े जो बकेट के कस्टमर है वो भी आते हैं, जो कहते हैं ना नीश नीश कस्टमर्स, वो कस्टमर आपके पास आते हैं और वो कंफर्ट लेवल ढूंढते हैं सर, वो कस्टमर को कंफर्ट चाहिए और उसके लिए सर्विस रहती है।
बकेट साइज बढ़ा देते हैं। हम्म। हाँ। हम्म। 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 तो जैसे कि आपने अ, छः एक सौ एक से ज़्यादा आपकी फ्रेंचाइजी है, तो कोई चीज़ अगर किसी मान लो बड़े फ्रेंचाइजी ओनर है उसके पास कोई चीज़ आपने सीखी, मान लो वहाँ पे कोई चीज़ से बहुत सेल आ रही है, तो क्या वो 300 स्क्वायर फीट वाले के साथ भी आप शेयर करते हो वो चीज़ें?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हम लोग, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अभी जैसे हमारी फ्रेंचाइजी जो ऑलरेडी रन कर रही है, डेढ़ दो साल हो गया, हम एक कॉल भी कराते हैं।
हम्म। अच्छा।
जिनकी नई फ्रेंचाइजी ओपन होती है तो 10 15 20 दिन बाद जब हमें लगता है कि काफ़ी हद तक, क्योंकि देखो आप, आपको मैं वो चीज़ बताऊँ जिसका आपने फील ही नहीं किया तो आपको समझ नहीं आएगा कि क्या बताया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब 10 15 20 दिन आप स्टोर चला लेते हो तो अब हमें पता है कि जो हमारी फ्रेंचाइज पहले की फ्रेंचाइजी ने जो चीज़ें फेस की थी वो आप भी कर रहे हो, तो फिर वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, अपनी जर्नी शेयर करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
अभी हमारे एक लाखनी के क्लाइंट थे, उन्होंने 700 स्क्वायर फीट से स्टार्ट किया था डेढ़ दो साल पहले, आज वो 1400 स्क्वायर फीट का स्टोर ऑपरेट कर रहे हैं।
हम्म। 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 अच्छा, मतलब और भी फ्रेंच, मतलब एक के बाद और भी लोग ले रहे हैं।
हाँ ले भी रहे सर, रेफरेंसेस आ रहे हैं। अभी हमारे गुड़गांव में स्टोर ओपन हुआ था, उन्होंने हमें दो स्टोर के रेफरेंसेस दिए।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, जिन्होंने फ्रेंचाइजी वगैरह दे दी है, सिर्फ बात की है वो नहीं, जो फ्रेंचाइजी एग्रीमेंट वगैरह करा चुके हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो देखो सर, अगर आप अच्छा काम करोगे तो आपको रेफरेंसेस आते हैं, है ना।
हम्म हम्म।
तो रेफरेंसेस आ रहे हैं, लेकिन हमारा मेजर पॉइंट ये रहता है कि हम लोग लोकेशन और फ्रेंचाइजी दोनों को देख के अपना आउटलेट डालें, क्योंकि एट द एंड सर आप पैसा लगा रहे हो तो चलना चाहिए बिजनेस।
सही बात है। हम्म। हम्म। तो यहाँ पे आप किसी भी अपने फ्रेंचाइजी ओनर को आप उसकी लोकेशन में हेल्प करते हो, इसके साथ ही आप उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हो, आप उसकी सेल्स में हेल्प करते हो, तो यहाँ पे आप टोटल कितना चार्ज करते हो उस फ्रेंचाइजी ओनर से?
अगर हम अपनी कॉस्ट की बात करें तो देखो इसमें जो हमारी फ्रेंचाइजी फ़ीस है वो दो लाख दस हज़ार रुपये है, प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो ये अराउंड दो लाख सैंतालीस हज़ार आठ सौ हो जाती है।
हम्म।
उसके बाद हमारा पचास हज़ार रुपये का सॉफ्टवेयर फीस होता है, ठीक है।
अच्छा।
उसके बाद इंटीरियर का लेआउट डिज़ाइन वगैरह पूरा इंटीरियर कराना हज़ार से बारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट और पंद्रह हज़ार से पंद्रह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के बीच में आपका प्रोडक्ट कॉस्ट रहता है, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म।
फिर उसके बाद सिक्योरिटी डिपॉजिट आती है और तीन महीने हम लोग रॉयल्टी नहीं लेते हैं।
हम्म। अच्छा।
हाँ, आप जो भी हमारी रॉयल्टी रहती है, क्योंकि सर किसी स्टोर को ना मतलब एक अच्छे सेल पे जाने के लिए उसको तीन महीने लग जाता है, और हम तीन महीने हम बीच में नहीं चाहते कि हम कोई रॉयल्टी का बोझ अपनी फ्रेंचाइजी पर डाल दें कि उनको लगे कि मैंने शुरू किया मुझे हर महीने कुछ देना है।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
तो पहले तीन महीने आप उसको चलाइए, हम सपोर्ट करते हैं, हम और आप मिलके अच्छा चलाएंगे इसको।
हम्म। हम्म हम्म।
एक अब सर कंपनी किसी की रॉयल्टी भी चाहिए तो एक अच्छी रॉयल्टी लेना चाहिए ना, तो उस तीन महीने के बीच में स्टोर को एक अच्छे लेवल पे लेके जाते हैं, फिर कंपनी उनसे रॉयल्टी चार्ज तीन महीने बात करती है।
सही बात है। हम्म। कितना रॉयल्टी है आपका चार्ज?
सर तीन परसेंट रॉयल्टी कंपनी चार्ज करती है।
मतलब जितना मुझे प्रॉफिट होगा उसका तीन परसेंट आप मंथली लेंगे।
हाँ तीन तीन हाँ तीन परसेंट कंपनी रॉयल्टी लेती है।
अच्छा। और ये सॉफ्टवेयर का फीस वन टाइम है?
हाँ सॉफ्टवेयर फीस पाँच साल के लिए।
अच्छा।
हाँ जो भी मैंने आपको सेटअप बताया इंटीरियर छोड़ के, वो पाँच साल के लिए हमारा सेटअप रहता है।
हम्म हम्म।
फ्रेंचाइजी फीस है पाँच साल के लिए है।
हम्म।
उसके बाद आप जैसे अग्रीमेंट जो भी रिन्यू वगैरह करते हैं तो हम दोबारा फ्रेंचाइजी नहीं लेते, जो डॉक्यूमेंटेशन चार्ज वगैरह होगा उसको हम लेंगे, जो भी लगता है थोड़ा बहुत।
हम्म।
उसके बाद सॉफ्टवेयर का है, पाँच साल बाद आपको सॉफ्टवेयर रिन्यू कराना होता है।
हम्म।
इंटीरियर का सेटअप तो आपने एक बार करा लिया, कभी कभार मेंटेनेंस मांग लिया तो ठीक है, वरना वो चीज़ है।
हम्म। हम्म।
प्रोडक्ट तो आप रिफिलिंग कर ही रहे हो टाइम टू टाइम।
हम्म। तो अगर हम एक फ्रेंचाइजी खोलते हैं और मान लीजिए वो हज़ार स्क्वायर फीट का है, तो अराउंड कितना कॉस्ट चला जाता होगा?
आ, आप ये मान के चलो बीस से पच्चीस लाख के बीच का इन्वेस्टमेंट आता है हज़ार स्क्वायर फीट में।
अच्छा।
हाँ बीच में सारा काम, सारा ए टू जेड।
अच्छा, बीस से पच्चीस लाख के बीच में इसमें हमारा सारा काम हो जाएगा।
उसके बाद आपको एक पैसा नहीं लगाना।
अच्छा।
ठीक है, तो मतलब एक नॉर्मल आदमी 20 से 25 लाख रुपए लगा के पूरा अपना सुपरमार्केट स्टोर बना सकता है, उसमें सेल्स हो सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, अर्निंग पे थोड़ा सा बताइए ना, जैसे कि अगर मैंने फ्रेंचाइजी लिया।
देखो इसमें, हाँ मैं बताता हूँ, इसमें क्या ना ओवरऑल जो मार्जिन होता है, देखो 25 से 30 परसेंट का मार्जिन होता है, तो आप पाँच सात परसेंट आप एक्सपेंस निकाल दो, ठीक है।
हम्म। हाँ।
तो मोटा मोटा हम पकड़ते हैं कि आपने दस परसेंट एक्सपेंस निकाल दिया, बीस परसेंट आपको प्रॉफिट बच रहा है, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
तो अगर मेरे हिसाब से जो मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि कोई बहुत बेकार लोकेशन है, बहुत मतलब बेकार का मतलब खेत में तो सर हम स्टोर डालेंगे नहीं <laughs> कि लोग नहीं है, मतलब ऐसी लोकेशन हमने डाली जहाँ हमारा कंपटीशन है किसी से स्टार्टिंग में, तो भी वो पाँच से छः लाख की सेल निकाल देते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और सारे एक्सपेंसेस निकालने के बाद छः लाख की सेल पे भी अगर मैं मिनिमम पे बात करूँ तो एक लाख बीस हज़ार रुपये उनका प्रॉफिट है, ट्वेंटी परसेंट के अकॉर्डिंग।
हम्म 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 हम्म।
तो अगर उनका इन्वेस्टमेंट क्या है पच्चीस लाख का, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है पच्चीस लाख का, अगर आप लाख रुपए भी लेके चलते हो, चलो मिनिमम बहुत ख़राब कंडीशन में, तो भी पच्चीस महीने में आपका रिटर्न है।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और ये सर बिजनेस ऐसा है, बिजनेस ये लाइफ टाइम बिजनेस है।
हाँ।
आप अगर देखोगे किराने की दुकान जो आज चला रहा है तो उसका परपोता चला रहा है, शुरू दादाजी ने किया था।
हम्म। हाँ सही बात।
<laughs> तो ये जनरेशन बिजनेस है।
सही बात है।
अगर सबसे पुराना बिजनेस मैं आपसे पूछूं क्या है, तो आपके दिमाग में सबसे बिजनेस पुराना यही है, ग्रोसरी।
हाँ, खाना तो खाएगा ही नहीं आदमी।
और ये आगे भी चल रहा है, लेकिन अपने आप को मॉडर्नाइज करना है, धीरे धीरे मॉडर्नाइज बदलाव करने हैं, क्योंकि लोगों को समझना पड़ेगा, बहुत ज़रूरी है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
जितनी जल्द पहले सिटीज़ को डेवलप होने में, मतलब एक रूरल एरिया को डेवलप होने में कम से कम बीस साल का टाइम लग जाता था, आज पाँच साल के अंदर कोई रूरल एरिया डेवलप हो जा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
तो टाइम बढ़,
जिस हिसाब से India का डेवलपमेंट हो रहा है, तो मतलब अब आज की डेट में आप अगर उस पुराने किराने वाले तरीके पे अटके हो तो फ्यूचर आपका सिक्योर नहीं है, आपको सुपरमार्केट में जाना ही होगा।
पहले बिजनेसेस जो थे वो दस साल या बीस साल के टाइम पीरियड बाद चेंज हुआ करते थे।
हम्म हम्म।
अभी जब से डिजिटलाइज हुआ है, बिजनेस दो दो तीन तीन साल में चेंज हो रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो बिजनेसेस चेंज होने का भी बहुत टाइम आ गया। अब अपने आप को जो डेवलप नहीं करेगा टाइम के साथ साथ, तो वो बिजनेस नहीं कर पाएगा, वो बिजनेस खानदानी बिजनेस चला गया <laughs> टाइम।
हम्म। हम्म। सही बात है।
अब जो आ रहे हैं उनको इनोवेशन करते रहना है, करते रहना है, अपने बिजनेस के साथ साथ इनोवेशन को उनको बढ़ाते रहना है।
हम्म। हम्म, सही बात है। तो आज हम बहुत कुछ सीखे हैं सुपरमार्केट के बारे में, आपके ब्रांड के बारे में थोड़ा जान लिए। तो हम अपने ऑडियंस को यही बोलेंगे कि अगर आप ग्रोसरी इस टाइप का कोई बिजनेस करते हैं तो आप सुपरमार्केट में जाइए, क्योंकि फ्यूचर सुपरमार्केट का है। और अगर आप इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो इनकी हम डिटेल्स दे देंगे, आप उसके थ्रू इनको कॉन्टैक्ट कर लीजिए और हम आप थोड़ा सपोर्ट कर दीजिएगा हमारे कस्टमर्स को, तो कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और अगर आपका बिजनेस भी है तो आप इस वीडियो से कुछ सीख सकते हो। अगर आपको फ्रेंचाइजी नहीं भी आप ले रहे हो तो भी आप बहुत कुछ इस वीडियो से सीखिए जो कि आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करिएगा।